Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए current affairs जनरल अवेयरनेस 2018 के टॉप 25 लेटेस्ट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक जरूर देखें। इसके अलावा दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस मिलती रहे। चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन दोस्तों, वर्तमान में भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन है? दोस्तों, वर्तमान में भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के बी चौधरी, यानी कि ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों, अभी हाल ही में एक रेलवे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो स्थापना हुई थी दोस्तों 11 फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को, ठीक है। देखिए केंद्रीय सतर्कता आयोग क्या है ये दोस्तों, भारत सरकार के विभिन्न विभागों की भ्रष्टाचार नियंत्रण संस्था है ये, और ये सेंट्रल विजिलेंस कमीशन इंग्लिश में कहते हैं, ठीक है। केंद्रीय सतर्कता आयोग के वर्तमान आयुक्त कौन है? के बी के बी चौधरी हैं। तो ये दोस्तों आपको इतने पॉइंट याद रखने हैं, आपके आगामी एग्जाम से जरूर पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने 2018 के लिए मैन बुकर पुरस्कार जीता है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों आपको बता दें कि आयरलैंड की लेखिका एना बर्न्स को उनकी किताब मिल्क मैन के लिए प्रतिष्ठित मैन बुकर अवार्ड 2018 सम्मानित किया गया है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन ए, ऑप्शन सी इसका राइट है, एना बर्न्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है आयरलैंड की हैं ये, और उनकी किताब जरूर याद रखिएगा मिल्क मैन, ठीक है। मिल्क मैन के लिए इनको मैन बुकर पुरस्कार मिला है। और देखिए दोस्तों, मैन बुकर पुरस्कार से रिलेटेड एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछा गया है SSC एग्जाम में। मैन बुकर पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 1969 में हुई थी। आपको बता दें दोस्तों कि ये यह पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कारों के बाद सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये फैक्ट याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो मैन बुकर पुरस्कार दो अठारह याद रखना है आपको, एना बर्न्स। और दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो मैं आपके लिए लेकर आता हूँ, सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। यदि आप इस क्वेश्चन को पहले देख चुके हैं, यदि आपको पता है तो आप हमारे साथ इसमें सॉल्व करते चलिए, आपका रिवीजन हो जाएगा। यदि आपको नहीं पता है तो आपके सारे क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे, आगामी एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्नलिखित में से किस भारतीय मूल के लेखक ने मैन बुकर पुरस्कार नहीं जीता है? तो दोस्तों आपको बता दें कि इसमें शशि थरूर जो है इन्होंने नहीं जीता है। देखिए दोस्तों, बुकर पुरस्कार कॉमनवेल्थ या आयरलैंड के नागरिकों की ओर से लिखे गए मौलिक अंग्रेजी उपन्यास के लिए हर साल दिया जाता है। आपको बता दें दोस्तों कि इसमें अरविंद अडिगा समेत पांच बार यह पुरस्कार भारतीय मूल के लेखकों को मिला है, जिसमें से वी एस नायपाल, अरुंधति राय, सलमान रश्दी, किरण देसाई आदि शामिल हैं, लेकिन इस सूची में शशि थरूर नहीं है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, शशि थरूर को नहीं मिला है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, बिल गेट्स के साथ माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? तो इसका दोस्तों आपको बता दें कि मशहूर सॉफ्टवेयर कंपनी माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक पॉल एलन का पैंसठ साल की उम्र में निधन हो गया है, ठीक है। आपको बता दें कि एलन ने अपने बचपन के दोस्त बिल गेट्स के साथ साल 1975 में माइक्रोसॉफ्ट की नींव रखी थी। ठीक है, तो संस्थापक थे पॉल एलन, सह संस्थापक थे पॉल एलन। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि जो माइक्रोसॉफ्ट है ये दुनिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए की। ठीक है, यूएसए में इसका वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है। यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, सत्या नडेला जो दोस्तों ये माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं, ये भारतीय मूल के हैं। ठीक है, सत्या नडेला, तो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? सत्या नडेला हैं। ठीक है, तो आपको याद रखना है। दोस्तों यहाँ पे अगर जेफ बेजोस की बात करें तो आगामी एग्जाम से आपसे पूछा जा सकता है कि दुनिया का सबसे अमीर आदमी कौन है, सबसे अमीर व्यक्ति है जेफ बेजोस। इनकी जो ई कॉमर्स कंपनी है अमेजॉन, ठीक है, अमेजॉन कंपनी है, इसकी स्थापना हुई थी अमेजॉन की 1994 में। ठीक है, दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति है जेफ बेजोस, इनकी कंपनी अमेजॉन, इसका हेडक्वार्टर है अमेजॉन का वाशिंगटन डीसी यूएसए में। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सारे पॉइंट ये आपको ध्यान रखना है, साथ में नोट करते चलना है। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाएं। अगला क्वेश्चन है, यमन के राष्ट्रपति के नए प्रधानमंत्री, यमन के राष्ट्रपति ने नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नामित किया है? तो ये किया दोस्तों मैनी अब्दुल मलिक सईद। ठीक है, ऑप्शन ए, यमन के जो राष्ट्रपति हैं आबिद रब्बो मंसूर हादी ने देश के प्रधानमंत्री आमिद बिन डाघर को बर्खास्त कर दिया है और राष्ट्रपति ने मईन अब्दुल मलिक सईद को नया प्राइम मिनिस्टर नामित किया है। ठीक है, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन छठा देख लेते हैं। अक्टूबर 2018 में West Indies Bharat test series का प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन था? तो दोस्तों आपको बता दें, भारत ने जो 14 अक्टूबर को वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ दो टेस्ट मैचों की सीरीज में दो शून्य से जीत लिया था और भारत ने दूसरे टेस्ट में वेस्ट इंडीज़ को 10 विकेट से हराया था। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Prithvi Shaw, option B right है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से किस टेनिस खिलाड़ी ने शंघाई मास्टर्स 2018 जीता है? जीता दोस्तों नोवाक जोकोविच ने। ठीक है, ऑप्शन डी नोवाक जोकोविच, ये सर्बिया के हैं नोवाक जोकोविच, जिनका कंट्री भी याद रखें, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। भारत का सर्वोच्च शांति के समय सैन्य पुरस्कार क्या है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है अशोक चक्र। ठीक है, भारत का सर्वोच्च शांति के समय सैन्य पुरस्कार क्या है? अशोक चक्र। देखिए दोस्तों हम आपको बता दें कि वीरता के लिए दिया जाने वाला सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है परमवीर चक्र। ठीक है, और भारत का जो दोस्तों सर्वोच्च सम्मान है, देश का सर्वोच्च सम्मान है कला साहित्य और विज्ञान सार्वजनिक सेवा क्षेत्र में दिया जाता है भारत रत्न। तो ये भी आपको याद रखना है, भारत रत्न की स्थापना हुई थी 1954 में। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य ने संयुक्त राष्ट्र एफ ए ओ का फ्यूचर पॉलिसी फॉर गोल्ड पुरस्कार जीता है? तो आपको बता दें सिक्किम ने दोस्तों दुनिया का पहला पूर्ण जैविक कृषि राज्य बनने के लिए इस साल के संयुक्त राष्ट्र एफ ए ओ का फ्यूचर पॉलिसी फॉर गोल्ड पुरस्कार जीता है, यानी कि ऑप्शन सी राइट है। ठीक है, सिक्किम ने जीता है, याद रखिएगा।
निम्नलिखित में से किस देश ने सुल्तान ऑफ जोहर कप 2018 जीता है? तो दोस्तों आपको बता दें कि हॉकी में ग्रेट ब्रिटेन ने बहरू मलेशिया में सुल्तान ऑफ जोहर कप 2018 जीता है। ठीक है, इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा Great Britain. Sultan of Johor cup किसने जीता है? ग्रेट ब्रिटेन ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुल्तान ऑफ जोहर कप हर साल किस देश के लिए आयोजित किया जाने वाला एक हॉकी खेल है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मलेशिया। ठीक है, सुल्तान ऑफ जोहर कप हर साल किस देश में आयोजित किया जाने वाला एक हॉकी खेल है? तो ये मलेशिया में आयोजित किया जाता है, आपको याद रखना है। पैरा एशियाई खेल 2018 निम्नलिखित किस देश में आयोजित किया गया था? दोस्तों पैरा एशियाई खेलों का आयोजन जकार्ता इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था। ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी राइट है, इंडोनेशिया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, आईसीसी द्वारा प्रसिद्ध की गई वैश्विक महिला टी ट्वेंटी आई संघ रैंकिंग में भारत का वर्तमान स्थान क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फाइव। अक्टूबर 2018 में आयोजित प्रधानमंत्री विज्ञान प्रौद्योगिकी और इनोवेशन सलाहकार परिषद की पहली बैठक किसने की थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों डॉक्टर के विजय राघवन। ठीक है, doctor K Vijay Raghavan. Question number पंद्रह है दोस्तों, साहित्य में नोबेल पुरस्कार के विरोध के लिए न्यू अकादमी पुरस्कार किसने जीता है? तो आपको बता दें कि दोस्तों कि ग्वाडेलुपियन लेखक मैरिसी कोंडे ने नोबेल साहित्य जो है नोबेल साहित्य पुरस्कार के विरोध में एक वैकल्पिक पुरस्कार जीता है। इस पुरस्कार को साहित्य में न्यू अकादमी पुरस्कार नाम दिया गया है, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है, मैरिसी कोंडे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य न्यायाधीश अपने उच्च न्यायालय के साथ सही ढंग से मेल नहीं खाता है? जिसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो मेल नहीं खाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, न्यायमूर्ति कुरैन जोसेफ। आपको बता दें दोस्तों कि जो न्यायमूर्ति कुरैन जोसेफ है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं और गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अनुशंसित मुख्य न्यायाधीश वर्तमान में ए एस बोपन्ना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है दोस्तों, संसद की अनुमान समिति की अध्यक्षता और जीडीपी के मानदंडों को बदलने की सिफारिश किसने की है? देखिए दोस्तों आपको बता दें कि भाजपा नेता मुरली मनोहर जोशी की अध्यक्षता में संसद की अनुमान समिति ने सकल घरेलू उत्पाद का अनुमान लगाने के लिए मौजूदा मानदंडों को खत्म करने की सिफारिश की है, यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट है मुरली मनोहर जोशी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रसिद्ध गंगा कार्यकर्ता का नाम क्या है जिनका हाल ही में 111 दिनों के अनशन के बाद निधन हो गया है? तो गंगा सफाई की मांग को लेकर दोस्तों 111 दिन के अनशन पर बैठे पर्यावरणविद जी डी अग्रवाल का 11 अक्टूबर को छियासी वर्ष के उम्र में निधन हो गया और उन्हें उन्हें दोस्तों स्वामी सानंद के नाम से भी जाना जाता था, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है G D Agarwal. Question number उन्नीस है, वर्ष 2018 के लिए में नियुक्त किए गए एमवे के पहले वैश्विक सीईओ का नाम क्या है? तो आपको बता दें कि दोस्तों डायरेक्ट सेलिंग प्रमुख एमवे ने घोषणा की है कि मिलिंद पंत को कंपनी का मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट है मिलिंद पंत।
भारत का नया सॉलिसिटर जनरल कौन है? दोस्तों भारत के नए सॉलिसिटर जनरल हैं तुषार मेहता, यानी कि ऑप्शन बी। आपको बता दें अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता को भारत का नया सॉलिसिटर जनरल के पद पर नियुक्त किया गया है और ये 2020 तक पद पर रहेंगे, ठीक है, 2020 तक। दोस्तों यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये जो के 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 वेणुगोपाल है दोस्तों, ये भारत के अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हैं, यानी कि हिंदी में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया क्या कहते हैं, महान्यायवादी। आपको बता दें कि जो महान्यायवादी है दोस्तों भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है, जबकि तुषार मेहता कौन है, ये भारत के नए सॉलिसिटर जनरल हैं, जबकि के के वेणुगोपाल कौन है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, पॉइंट याद रखना है, आगामी एग्जाम से जरूर पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है दोस्तों, एम एन पॉलर जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उन्हें निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में योगदान के लिए याद किया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए काव्य। ये प्रसिद्ध मलया मलयाली कवि हैं दोस्तों, ठीक है, एम एन पालूर का इनका निधन हो गया है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, संयुक्त राष्ट्र में संयुक्त राज्य अमेरिका की राजदूत के रूप में काम करने वाले किस भारतीय मूल के व्यक्ति ने इस्तीफा देने का फैसला किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D Nikki Haley. Question number twenty three है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा आर्थिक सिद्धांत नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री पॉल रोमर द्वारा प्रस्तावित किया गया था? करेक्ट आंसर हो जाएगा अंतर्जात विकास सिद्धांत, ऑप्शन डी राइट है। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज का हमारा, सामरिक नीति समूह यानी एसपीजी की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? तो की जाएगी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, ठीक है। सरकार ने राष्ट्रीय सुरक्षा और सामरिक हितों के मामले में प्रधानमंत्री को सलाह देने वाली राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की सहायता के लिए सामरिक नीति समूह एसपीजी का गठन किया है। और एसपीजी की अध्यक्षता दोस्तों राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार वर्तमान में कौन है? अजीत डोभाल हैं, ठीक है। वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अजीत डोभाल, ये जो है तो इसकी अध्यक्षता करेंगे, ठीक है। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे 25 क्वेश्चन। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। चैनल को Subscribe जरूर कर लें दोस्तों, और आप हमारे चैनल पर डेली current अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें, आपके आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहती है। और वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।